नमस्ते दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल Rasoi room में। आज मैं बहुत दिनों के बाद बड़ी वाली वीडियो अपलोड की हूँ, प्लीज़ आप लोग इसे ज़रूर एक बार देखिएगा और फुल वॉच कीजिएगा। आप लोगों के सपोर्ट के बिना कुछ भी संभव नहीं। तो चलिए मैं क्या बनाई हूँ आपको मैं दिखाती हूँ। तो ये देखिए, हमने पहले ये एक कच्चा आलू को छील के उसको कद्दूकस कर रही हूँ। उसके बाद मैं आजकल मार्केट में फ्रेश लौकी बहुत सारे मिल रहे हैं, उससे सिंपल सब्ज़ी बनाओ तो बच्चे लाइक नहीं करते हैं खाना। फिर मैंने सोचा चलो इसका आज मैं एक पकौड़े तल के कोफ्ते वाली सब्ज़ी बना लेती हूँ। इसके लिए हमने कद्दूकस कर लिया है लौकी को, उसमें बेसन डाली हूँ, वही प्राथमिक मसाला जिसमें धनिया, हल्दी, मिर्ची पाउडर, अजवाइन और स्वादानुसार नमक डाल के इसका मैं एक बैटर तैयार कर लूँगी पकौड़े का सेप देने के लिए। इधर हमने कढ़ाई को भी गर्म होने के लिए रख दिया और इन सारे मसालों को और बेसन को मैं अच्छे से मसल मसल के मिला लूँगी। ये थोड़ा गीला हो गया था तो इसमें मैंने थोड़ा सा गेहूँ का आटा भी ऐड करी हूँ, इससे भी स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। आप लोग एक बार ज़रूर इसे एक बार ट्राई कीजिएगा। और हाँ फ्रेंड, आप सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा, सपोर्ट के बिना कुछ भी संभव नहीं है। ये मेरे हाथ में लग गया था तो मैंने इसमें चाकू से निकाला और इसे पकौड़े का शेप दे के गरम गरम तेल में डाल दूँगी। ये थोड़ा गीला इसलिए ज़्यादा गोल गोल होता नहीं है, लेकिन फिर भी हाँ काम चलाऊ हो गया था। तो ये देखिए मैंने गर्मा गर्म पकौड़े तल रही हूँ इधर। इस सब्ज़ी को आप चावल, पूरी, पराठा के साथ इंजॉय कीजिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। और आप, आप लोग भी लौकी का इस तरह की सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा। एक राउंड मेरा बन चुका है, मैं दूसरे राउंड के लिए कढ़ाई में बॉल्स को बना के डाल रही हूँ। तो ये देखिए फटाफट से मेरे पकौड़े तल रहे हैं। और जब तक एक तरफ पूरी तरह पक नहीं जाए तब तक इसे पलटना नहीं ना तो ये टूट जाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और ये देखिए जब तक मेरा पकौड़ा तल रहा है मैंने इसमें मसाला की तैयारी कर ली हूँ। अदरक, लहसुन, प्याज, हरी मिर्ची, जीरा, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, वही मसाला फ्रेंड्स सेम ही जाता है, थोड़ा बहुत का अंतर होता है। और ये देखिए लास्ट में मैंने हल्दी ऐड कर दी हूँ। और ये एक टमाटर को भी मैंने दो टमाटर को कट करके मसाले में ही पीस लेती हूँ, इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। इधर मेरा तेल गरम, उसी कढ़ाई में मैंने तेल और डाल के इसमें जीरा डाल दी हूँ। जीरा मेरा जल गया, मैंने दो प्याज को बारीक चॉप कर ली थी, उसको मैं डाल के फ्राई कर लूँगी जिससे कि ग्रेवी मेरा मस्त बने। और ये देखिए प्याज मेरा हल गोल्डन ब्राउन हो गया। फिर मैंने इसमें जो मसाला पीस के रखा था उसको मैंने डाल दिया है। और हाँ, सब्जी का मेन स्वाद वो मसाले से ही आता है। मसाला को सिम गैस पे आराम से भुनना चाहिए, जल्दीबाजी नहीं करनी चाहिए, नहीं तो मसाला का स्वाद ख़राब हो जाता है, ज़्यादा जल भी जाता है और कभी-कभी कच्चा भी रह जाता है। इसलिए उसे गैस का फ्लेम लो करके और पेशेंस के साथ भुनाई करनी चाहिए मसाले की।
ये देखिए मसाला मेरा भुन जाएगा तो वो अपने आप तेल छोड़ने लगता है तो समझिए मसाला आपका तैयार हो चुका है। और ये हमने जो बेसन का पानी जो पकौड़े बनाए थे ना, उसमें मैंने पानी डाल के इसमें डाल दी हूँ, जिससे ये ग्रेवी और थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। और इसमें आप, मेरा मसाला भून के तैयार हो गया। अपने स्वाद, आप अपने ग्रेवी के हिसाब से पानी ऐड कीजिए। मुझे इसे चावल के साथ खाना, इसलिए मैंने इसमें ज़्यादा पानी ऐड करी हूँ। हालाँकि इसमें पकौड़े जाने के बाद ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाता है। तो ये देखिए मैंने इसमें पकौड़ा को ऐड कर दी हूँ और ज़्यादा देर तक ये देखिए मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, बिल्कुल कच्चा नहीं है अंदर से, बिल्कुल पक चुका है। और ये पका, पकौड़ा जब ग्रेवी में जाता है ना, जब सोखता है तो ग्रेवी गाढ़ा हो जाता है। और स्वादानुसार नमक लास्ट में मैं ऐड की हूँ और इसे एक बॉयल आने तक पका लूँगी, उसके बाद गैस बंद कर दूँगी और मेरा मस्त सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए कितना ज़बरदस्त खुशबू आ रहा है और बॉयल देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। तो फ्रेंड्स आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को और हाँ फुल वॉच के साथ सब्सक्राइब चाहिए मुझे फ्रेंड्स। मेरा सब्ज़ी बन के रेडी हो चुका है सर्व होने के लिए। मैं इसे कढ़ाई में से खाली कर लेती हूँ ताकि कढ़ाई साफ़ कर लूँ।